हेलो दोस्तों, हाँ ये क्वेश्चंस करा रहे थे आपको हायर एजुकेशन हायर एजुकेशन में बीएससी का calculus BSc calculus differential equation differential calculus के क्वेश्चन करा रहे थे। डिफरेंशियल कैलकुलस आपके चैप्टर में बहुत अच्छा वेटेज रखता है। इसमें क्या होता है, क्वेश्चंस डायरेक्ट ना देके क्वेश्चंस लाइन से दिए होते हैं, बड़े-बड़े क्वेश्चंस दिए होते हैं। इनको क्या करेंगे, बहुत अच्छे से क्वेश्चन पहले रीड करना होता है, उसके बाद क्वेश्चन करना होता है। सबसे पहले आपको क्वेश्चंस को रीड करना होता है, रीड करने के बाद क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे। यदि रीड अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं तो क्वेश्चन गलत होने के ज़्यादा चांस रहते हैं। क्वेश्चन डायरेक्ट भाषा में कन्वर्ट होता है, भाषा में आप उसको पढ़िए, पकड़िए क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन में पढ़ता हूँ, फिर क्वेश्चन पे आते हैं। टेंजेंट के मैंने बेसिक बता दिए, बेसिक बताने के बाद क्वेश्चन, क्वेश्चन कह रहा है हमारे पास, if X one Y one be the part of X axis and Y axis intercept, यानी कि ये हमारे दोनों जो पार्ट हैं equation X one X two, X axis और वाई एक्सेस को क्या करते हैं, इंटरसेप्ट, एक दूसरे को काटते हैं, ठीक है। Be the tangent at any point, एक कोई भी टेंजेंट है तो एनी पॉइंट एक्स वन पे काट, काट रहे हैं, उसका कर्व क्या है ये, उस इक्वेशन का कर्व ये है। तो यहाँ पे हमें शो करना है कि ये आपके पास कर्व प्राप्त होगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, लेट क्वेश्चन लिखेंगे, बहुत अच्छा। लेट, यहाँ पे लेट, लेट जब भी यहाँ पे क्यूब आएगा तो यहाँ पे हम मानते हैं, देखिए x equal to A cos cube t, पीछे ध्यान रखेंगे, and y equal to B, y equal to B sine cube t, पीछे ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे हमने मान लिया, हमें क्या होता है, इंटरसेप्ट करने के लिए आपको डी बाई डी एक्स निकालना होता है। डी बाई डी एक्स यहाँ से निकालेंगे, फिर आगे सॉल्व नहीं हो पाएगा, प्रूफ करना है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसी में इन दोनों का डी बाई डी एक्स निकालते हैं। डी बाई डी एक्स निकालेंगे किसके रिस्पेक्ट में, टी के रिस्पेक्ट में। तो इस नंबर को हमने टी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशियल किया तो हमारे पास हो जाएगा d x upon d t equal to A cos square t into फिर अगेन साइन टी, कॉस का साइन होगा तो माइनस हो जाएगा, माइनस यहाँ लगा देंगे, विशेष ध्यान रखेंगे। अगेन यहाँ पे करते हैं हम वाई का करेंगे तो d y upon d x equal to B, B sine square t, sine का फिर अगेन करेंगे कॉस हो जाएगा कॉस टी, ठीक। अब क्या करते हैं, हमें निकालना होता है डी बाई डी एक्स, तो डी बाई डी एक्स निकालेंगे, यहाँ पे टी है, टी के रिस्पेक्ट में किया जा रहा है, ठीक। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, d y upon d x निकालना होता है तो यहाँ पे लिखते हैं हम, ऐसे लिखेंगे d y upon d x equal to d y upon d t upon d x upon d t, ठीक। अगेन वैल्यू पुट कर देंगे, इक्वेशन मान सकते हैं, अगेन वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाता है, देखिए b Sine square t into cos t upon minus का a cos square t into sine t. अब इसको सिंप्लीफाई कर देंगे तो ये इससे कैंसिल आउट, इससे कैंसिल आउट, तो यहाँ बचेगा माइनस का b upon a tan t. विशेष ध्यान रखेंगे, ये हमारे पास आ गया d y upon d x. I hope दिख रहा होगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कंसेप्ट विशेष ध्यान रखेंगे, ठीक। अब यहाँ पे करने के बाद अब क्या लिखते हैं, ये हमारे पास किस पे है, इंटरसेप्ट एक्स एक्सिस, ठीक। तो एट एनी, एनी पॉइंट, तो आप लिखेंगे at the point x one, x one intercept, ठीक है, इंटरसेप्ट, इंटरसेप्ट, इंटरसेप्ट किस पे, x, x axis, intercept x axis. जब इंटरसेप्ट एक्स एक्सेस होता है तो हमारे पास हो जाता है x one equal to x minus y upon d y upon d x. विशेष ध्यान रखेंगे, यहाँ पे इंटरसेप्ट होगा तो यहाँ पे एक्स इक्वल टू एक्स के अकॉर्डिंग है, तो यहाँ पे x equal to x minus y one y upon d y d x. तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसकी वैल्यू रख देंगे और सिंप्लीफाई करेंगे। यदि यहाँ पे हम इसको वाई कर देंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वाई के टर्म में आ जाएगा, वाई यहाँ पे आ जाएगा, वाई यहाँ पे और एक्स यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं, सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास ये क्या है, x one equal to x की वैल्यू हमारे पास ऊपर है a cos cube t minus b sine cube t upon, upon minus b upon a tan t, ठीक। अगेन आगे चलते हैं। अब इसको हम क्या करते हैं, सिंप्लीफाई करेंगे। यहाँ पे साइन और कॉस को ओपन कर देते हैं, यहाँ पे क्या है, ठीक। तो यहाँ पे हमारे पास हो जाता है x one equal to a cos cube t minus का प्लस हो जाएगा, माइनस यहाँ पे माइनस यहाँ पे प्लस हो जाएगा, तो ये हमारे पास बी से बी कैंसिल, ए ऊपर पहुँच जाएगा, तो हमारे पास होगा ए, फिर देखिए क्या हो जाएगा, sine square t into cos t, cos t, ठीक। सी इसको सिंप्लीफाई करिए तो यही आ जाएगा। विशेष ध्यान रखेंगे, देखो यहाँ पे जैसे इसको करेंगे, देखिए हमने लिखा यहाँ पे Sine t upon cos t, तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा, ऊपर पहुंच जाएगा, ठीक। तो ये हो गया। यहाँ पे हम क्या करते हैं, कॉस टी को कॉमन लेते हैं, तो यहाँ पे x one equal to a cos t common ले लिया, ब्रैकेट में cos square t plus sine square t, ठीक। अगेन हमारे पास ये इसका वन होता है, आई होप समझ समझ में आ रहा होगा, आप लोगों को पता होगा। यहाँ पे cos square plus sine square equal to one होता है, तो यहाँ पे हुआ x one equal to a cos t, ठीक। या इसको हम ऐसे भी प्रूव करना है तो यहाँ पे लिख देते हैं cos t equal to x one upon a, equation again डाल देते हैं, ठीक। अब क्या करेंगे, यहाँ पे इंटरसेप्ट हमने निकाला एक्स एस एस, अगेन निकालेंगे जब वाई एस एस, यहाँ पे अगेन मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, अगेन सिमिलरली लिख देता हूँ, ठीक है। अगेन सिमिलरली करेंगे तो ऐसे हम इसको लिखना है, आपको सॉल्व करना है, वहाँ पे आपको पेपर में डायरेक्ट नहीं लिखना है, आपको सिंप्लीफाई करना है। तो यहाँ पे हमारे हमारे पास हो जाता है y one equal to a sine t, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा sine t equal to a upon, नहीं बी, यहाँ पे सॉरी बी बी, ठीक। यहाँ पे हो जाएगा बी, तो यहाँ पे y one upon b, equation third, ठीक। Equation second and equation third, equation second and third squaring both side, ठीक। फिर एडिंग बोथ साइड स्क्वायर करके ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, देखिए ये हमारे पास इस वाले को एक्स वन अपॉन ए का whole square plus y upon b का whole square equal to cos square t plus sine square t, ठीक। तो ये हो गया एक्स वन अपॉन ए का whole square plus y upon y one upon b का whole square equal to one. यही प्रूव करना था यहाँ पे, ठीक। अगेन समझ में आया होगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कंसेप्ट विषय ध्यान रखेंगे। मैं बार बार कहता हूँ normal and tangent, normal and tangent आपका करे क्या कह रहा है, वहाँ पे भाषा बेस्ड क्वेश्चन रहता है। अभी तक आपने सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन लिखा होता था, जैसे यहाँ पे लिखा है y बराबर साइन एक्स कॉस थीटा या y बराबर x square plus y square plus z square, इसको पार्सल करना था। यहाँ पे केवल नंबर्स की बात करता था, यहाँ पे ये यहाँ पे u बराबर लिख देते थे तो ये पार्सल की बात करता था, वहाँ पे नंबर भाषा नहीं लिखी होती थी। यहाँ पे क्या करना, आपको भाषा को पढ़ना है, समझना है, उसके बाद क्वेश्चन लगाता है लगाते हैं। देखते रहिए क्वेश्चंस, मैं कराता रहूँगा। धन्यवाद।